Hello everyone, welcome to my channel. आज हम class eight chapter 14 factorisation exercise 14.2 का Question number fifth discuss करेंगे। तो देखिए क्या है, factorise the following expression, factorise करना है इसे, ठीक है। देखिए पार्ट क्या है इसमें, फर्स्ट पार्ट देखिए P square plus six P plus eight. तो देखिए इसमें कौन सा फॉर्मूला लगेगा, आप इस तरह से इसे देख सकते हैं किस तरह का कौन सा फॉर्मूला लगेगा। तो हमने हर तरह के Factorisation करना सीखा था, by identities, by middle term split, by common factor. तो देखिए इसमें कौन सा वाला होगा, इसमें होगा हमारा, तो देखिए अगर हम इसमें आइडेंटिटीज़ को देखें, एक हमारी क्या है ए प्लस बी का होल स्क्वायर, वो क्या देती है हमारी A square plus two A B plus B square. तो बीच में क्या है इसके टू ए बी है और यहाँ सारे के सारे साइन हमारे प्लस के हैं, तो हम देख सकते हैं। तो इसमें आइडेंटिटी अगर यूज़ किया जाए तो हम फर्स्ट वाली कर सकते हैं, बट किस तरह से करेंगे। देखिए यहाँ पी स्क्वायर है और यहाँ क्या है एट है, एट तो किसी का स्क्वायर नहीं होता, सिंपल सा। तो देखिए इस वाले ऐसे वाले क्वेश्चंस में हम क्या करते हैं, जिसमें हमारे ना कोई स्क्वायर बनता है ना ही कुछ कॉमन आता है, उस वाले क्वेश्चन में हम क्या करते हैं, इससे तो हमें सिंपली पता चला कि हमारी फर्स्ट वाली एंट्री होगी, सारे प्लस है, फर्स्ट वाली यूज होगी, ठीक है। और ये वाली बन नहीं सकती क्योंकि A square minus B square का इसमें लगता है, ठीक है। तो इसमें हम सिंपली करेंगे मिडिल टर्म स्प्लिट। ये मैंने सिखाया हुआ इंट्रोडक्शन वीडियो में कैसे किया जाता है, तो देखिए कैसे करते हैं। इसमें हम क्या देखते हैं, जो सिक्स पी है इसको ब्रेक करते हैं, सिक्स पी को मिडिल टर्म को इसमें ब्रेक करके लिखा जाता है। किस तरह से, जो हमारी यहाँ टर्म होती है, जो ये एट पी है और यहाँ जो होता है, यहाँ क्या है वन है, इन दोनों को क्या करते हैं हम मल्टीप्लाई करते हैं, ठीक है। इन दोनों को मल्टीप्लाई करेंगे तो क्या आ जाएगा, यहाँ आ जाएगा हमारा एट। सिंपली अगर इसको और इसको मल्टीप्लाई करेंगे तो लिख सकते हैं एट पी स्क्वायर आ जाएगा। और इनके अगर हम फैक्टर बनाए तो क्या हो सकते हैं, two multiply two multiply two multiply P multiply P, ठीक है। इस तरह से हो सकता है इसके फैक्टर्स, हमने सीखे हुए फैक्टर्स करना, तो इस तरह से इसके फैक्टर्स। अब इसको इस तरह इन सारे फैक्टर को यूज़ को हमें यूज़ करके हमें इस तरह से स्प्लिट करना है, मतलब मिडिल टर्म को जो हमारी सिक्स पी को इस तरह से इसे ब्रेक करना है कि हमारा बीच में क्या आ जाए, सिक्स आ जाए, प्लस माइनस करके, या तो प्लस करके सिक्स आए या तो माइनस करके सिक्स आ जाए, बट सिक्स आना चाहिए, ठीक है। कैसे, तो देखिए पहले इसमें कैसे करते हैं, इसे देखिए जो ये वाली टर्म होती है, एक बार इसे यहाँ लिख लेते हैं, P square plus six P plus eight, ये हमारा है, ठीक है। तो जो ये वाली टर्म है इसको तो एज इट यहाँ लिख लेते हैं, ठीक है। एंड जो ये वाली है इसको भी हम विद साइन यहाँ लिख लेते हैं, ठीक है। अब देखिए इसको किस तरह से अरेंज करें इन फैक्टर्स को लेके, तो इन फैक्टर्स को लेके हम इन्हें अरेंज करेंगे तो क्या हो सकता है, देखिए four P plus two P, हम्म, क्योंकि फोर प्लस टू करेंगे तो क्या आ जाएगा, सिक्स पी आ जाएगा, सिंपल सा। आप देखिए फर्स्ट टू टर्म में से हम क्या कॉमन ले सकते हैं, पी, यहाँ बच जाएगा हमारा पी प्लस फोर, और सेकंड टू टर्म से हम क्या कॉमन ले सकते हैं, टू, यहाँ बन जाएगा हमारा क्या, This one. अब देखिए हमें दिख रहा है यहाँ सेम सेम, तो सेम सेम मीन्स क्या है, कॉमन आउट। Then जब ये कॉमन आउट यहाँ से निकल गया तो यहाँ क्या बचा, सिर्फ यहाँ बचा हमारा पी और यहाँ क्या बचा हमारा सिर्फ टू। ठीक है, सिंपल था। वैसे भी मैंने एक बार पहले भी बताया था कि अगर तीन या चार के एक्सप्रेशन हो, इन वालों को तो मिडिल टर्म में स्प्लिट करते हैं ना, इसमें कॉमन लिया जा सकता है ना कोई सिंपल आइडेंटिटी लग रही है हमारी, सिंपल सी हम कोई आइडेंटिटी भी नहीं लग रही, बस इन सबको हम क्या करते हैं, जो हमारे फैक्टर्स होते हैं इसको इसका मल्टीप्लाई करेंगे, ये जो फैक्टर्स निकले हैं इसको इस तरह से अरेंज करेंगे कि हमारा प्लस या फिर माइनस की मिडिल वाली टर्म बन जाए, जो कि बन गई थी, और हमारे ये हो गए इसके फैक्टर जो कि हमारे आंसर है। सिंपल था, मिडिल टर्म स्प्लिट करना सीखा हमने इसे, ठीक है, ब्रेक करना। जब इस तरह से बन जाएगा इसके बाद तो आप कॉमन ले सकते हैं, बस मेन चीज़ ये है कि इसे स्प्लिट करना आना चाहिए। ठीक है, नाउ इसका नेक्स्ट पार्ट, तो देखिए सेकंड पार्ट क्या है यहाँ, P square minus ten Q plus twenty one. कोई भी हमारी आइडेंटिटीज इसमें यूज़ नहीं हो रही है, बीच में हमारा क्या है, माइनस का टेन क्यू है। ठीक है, तो क्या कहा था मैंने, ये वाली टर्म को मल्टीप्लाई करेंगे इसके साथ, तो यहाँ से ये क्या आ जाएगा हमारा ट्वेंटी वन क्यू स्क्वायर। ठीक है, अब इसकी फैक्टर कर लेंगे, फैक्टर क्या हो जाएगा, seven multiply three multiply Q multiply Q, seven three twenty one and Q square. ठीक है, अब इन फैक्टर्स को यूज़ को हम यूज़ करके हमें ऐसे स्प्लिट करना है कि या तो हमारे प्लस करके ये आ जाए या तो माइनस करके क्या आ जाए हमारा माइनस टेन क्यू आ जाए। ठीक है, तो देखिए कैसे करेंगे, पहले लिख लेते हैं question, Q square minus ten Q plus twenty one. Okay, तो मैंने बताया था इस वाले को तो ऐसे ही नोट कर लेंगे यहाँ, एंड this one also इस तरह से यहाँ इसे नोट कर लिया। ओके, अब देखिए इसे किस तरह से अरेंज कर सकते हैं, देखो सेवन और थ्री है, अगर हम यहाँ देखते हैं, अगर हम करेंगे सेवन पी और थ्री पी, इन दोनों को ऐड कर लेते हैं तो ये टेन पी स्क्वायर तो दे देता है हमें, मतलब इन दोनों को ऐड करके तो हमारा ये आ जाएगा, और मल्टीप्लाई करके क्या आएगा हमारा ट्वेंटी वन क्यू स्क्वायर आ जाएगा। सिंपली मल्टीप्लाई करके करेंगे तो ये आ जाएगा ट्वेंटी वन क्यू स्क्वायर, ये तो सिंपल सा में आ जाएगा। ठीक है, बट क्या ये माइनस का टेन पी या टेन क्यू आ रहा है? नहीं, माइनस का टेन क्यू नहीं आया। तो माइनस का टेन क्यू करने के लिए क्या करना पड़ेगा हमें, इन दोनों को माइनस का लेना पड़ेगा। जब माइनस माइनस ऐड करके तो टेन आ जाएंगे और साइन कौन सा आएगा हमारा, माइनस का आएगा। ठीक है, हमें पता है सिंपली। ओके, करें इसको, तो देखिए लिख लेते हैं सेवन पी प्लस।